जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका let's crack NEET and NTSE channel में। यहाँ पर हम स्टैटिक बायोलॉजी के साथ साथ करंट अफेयर्स को भी डिस्कस करते हैं। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि फर्दर जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं PLASMA AND PLASMA BAÑK के बारे में, और हम इसमें जानेंगे कि आखिर PLASMA क्या होता है और आखिर क्यों जो इंडिया का सबसे जो पहला PLASMA BAÑK है वो दिल्ली में बनाया गया, ठीक है, उसके पीछे क्या कारण थे। तो सबसे पहले जो है PLASMA को समझ लेते हैं। PLASMA से पहले ब्लड आता है, बिकॉज जो PLASMA है that is a part of the blood, और हमें पता है कि जो ब्लड है that is a fluid connective tissue, और उसके दो मेजर कंपोनेंट हैं, द फर्स्ट इज़ PLASMA और जबकि जो दूसरा है वो हमारा सेलुलर कंपोनेंट है। तो सेलुलर कंपोनेंट में तो जो हमारे आर बी सीज़ हैं, जो डब्ल्यू बी सीज़ हैं और जो प्लेटलेट्स आते हैं, ठीक है। जो PLASMA जो कलर, जो उसका जो कलर होता है थोड़ा सा येलोइश कलर होता है, वो येलोइश कलर इसलिए है क्योंकि इसके अंदर जो आर बी सीज़ है वो नहीं होती, ठीक है ना। तो ब्लड को जो रेड कलर जो प्रोवाइड कराने का काम है वो आर बी सीज़ का है, और अगर आर बी सीज़ PLASMA के अंदर एबसेंट है जिसकी वजह से इसका कलर है वो येलोइश कलर होता है, ठीक है। तो जो PLASMA है that is approximately 55% of the blood volume, ठीक है। जो ब्लड वॉल्यूम जो है हमारा उसका जो लगभग 55% जो है PLASMA जो है इसको कवर करता है, बाकी जो रेस्ट है उसमें जो हमारी सेल सेलुलर कंपोनेंट आते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें कि जो PLASMA है उसके कंपोनेंट क्या क्या है, तो सबसे जो मेजर कंपोनेंट है इसके अंदर वो इसके PLASMA प्रोटीन्स हैं। PLASMA प्रोटीन्स में भी जो ग्लोबुलिन्स हैं वो जो है काफ़ी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। और इस ग्लोबुलिन्स की वजह से ही, ठीक है, जिसमें एंटीबॉडीज़ आती हैं, और एंटीबॉडीज़ की प्रेजेंस ने ही जो है PLASMA के इंपॉर्टेंस को यहाँ पे काफ़ी बढ़ा दिया है। बिकॉज वी नो कि जो, अ, अ, एंटीबॉडीज़ होती हैं, ठीक है, दे प्रोवाइड प्रोटेक्शन, चाहे वो कोई, अ, वायरस है, फंगी है, ठीक है, किसी भी तरीके के जो, अ, फॉरेन पार्टिकल्स उससे प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने का जो काम है वो एंटीबॉडीज़ हमें प्रोवाइड कराती हैं, ठीक है, जिसकी वजह से जो है इनकी इंपॉर्टेंस जो काफ़ी बढ़ जाती है, ठीक है। तो PLASMA प्रोटीन के साथ साथ यहाँ पे डिजोल्व गैसेस भी हैं, ठीक है, वेस्ट भी है जो मेटाबॉलिक वेस्ट जो प्रोड्यूस हो रहा है सेल्स के अंदर, इलेक्ट्रोलाइट्स भी हैं आयंस की फॉर्म में, न्यूट्रिएंट्स भी हैं जैसे ग्लूकोज, ठीक है, और साथ में यहाँ पे जो हार्मोन्स भी प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये जो, अ, डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं ये छः के छः, चाहे वो प्रोटीन्स हैं, गैसेस हैं, वेस्ट है, electrolytes, nutrients as well as the hormones, ठीक है। The most important the PLASMA proteins, ठीक है, there are three important PLASMA proteins. The first is albumin, ठीक है, जो सबसे पहला है वो एल्ब्यूमिन है, ठीक है, जो लगभग जो जितना भी PLASMA प्रोटीन है उसका 60% जो है वो ये कवर करता है, ठीक है, और इसकी जो सिंथेसिस है वो लीवर के अंदर होती है, और जिसका मेन काम क्या है, that provides a, a प्रोवाइड करता है, ये मेंटेन करता है एक प्रॉपर ब्लड प्रेशर को, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है ग्लोबुलिन, इसका जो, इसका जो परसेंटेज है कम है थोड़ा सा, ठीक है, सिक्सटी परसेंट था एल्बुमिन और ये लगभग जो है थर्टी सिक्स परसेंट जो है कवर करता है ये, ठीक है। और इसकी जो खासकर इसकी प्रोडक्शन होती है लिम्फेटिक टिश्यू के अंदर होती है, ठीक है। और यहीं से जो है जो ग्लोबुलिन प्रोटीन है, ठीक है, ये जो है एंटीबॉडी की तरह जो है फंक्शन परफॉर्म करती है, ठीक है। तो ये एंटीबॉडीज़ हैं जिसकी वजह से जो इसकी जो इंपॉर्टेंस है ग्लोबुलिन की जो काफ़ी बढ़ जाती है, ठीक है। जबकि जो थर्ड वाला है that is fibrinogen, ये आप सभी ने सुना होगा कि जब भी कहीं पे इंजरी होती है या कट लगता है, ठीक है, तो वहाँ पे जो ब्लड का कोएगुलेशन का जो काम है, ठीक है, वहाँ पे जो है ये प्रोटीन वहाँ पे प्रेजेंट होता है। और इसका सबसे जो मिनिमम परसेंटेज है that is around forty four percent जो है, ओनली फोर परसेंट, ठीक है, जो ये पूरे PLASMA प्रोटीन का जो कवर करता है, ठीक है। यहाँ पे एक लाइन और है कि plasma is the main constituent of the lymph, ठीक है। जैसे लिम्फेटिक टिश्यू है, ठीक है, तो लिम्फ जो लिम्फ की फॉर्मेशन होती है, ठीक है, तो वहाँ पे जो PLSMA जो PLSMA जो है, ठीक है, that is the main a component of that one, ठीक है। अब आ जाते हैं कि इतना समझने के बाद now we are able to understand कि भाई हम समझ गए कि PLSMA क्या है, ठीक है। हमने देखा PLSMA के अंदर जो है वाटरी पोर्शन है ब्लड का, ठीक है, वहाँ पे जो एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट है जिसको मैं हम जिसको ग्लोबुलिन प्रोटीन जो हम बोल रहे थे, और जो इसकी इंपॉर्टेंस को जो है वो काफ़ी बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो ये देखा गया कि जो कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट है जब वो रिकवर हो रहे हैं, ठीक है, तो उनके PLSMA के अंदर जो एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट है, एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट है वो भी एंटीबॉडीज़ की भी जो है अलग-अलग टाइप्स होती है, बट यहाँ पे जो मेन जो एंटीबॉडीज़ पाई गई वो है आईजीजी, ठीक है। तो ये जो आईजीजी है that is able to fight against corona virus. ये देखा गया कि जो, जो एंटीबॉडीज़ हैं ये कोरोना वायरस के अगेंस्ट फाइट कर सकती हैं, ठीक है। तो जो पेशेंट ठीक हो गए हैं उनसे ट्राई किया कि जो पेशेंट ठीक हो गए उनके PLSMA के अंदर ये एंटीबॉडीज़ हैं, ठीक है, तो उन पेशेंट से जो है PLSMA लिया गया, ठीक है, और वो जो, जो है उस PLSMA को जो दूसरा जो कोरोना का जो पेशेंट है उसमें जो उसको इंजेक्ट कर दिया गया। तो डॉक्टर ने पाया कि भाई ये जो रिकवरी रेट है इसमें काफ़ी बढ़ रहा है, ठीक है, इसीलिए इसीलिए एक नया कंसेप्ट निकल के आया है इसके अंदर जिसको हम बोलते हैं Convalascent plasma therpy, ठीक है। चाइना ने भी बड़ा इस, इसका इस्तेमाल किया, ठीक है, और उन्हें काफ़ी सक्सेस भी मिली है, ठीक है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए जो है plasma bank का इंडिया में, इंडिया का सबसे पहला जो plasma bank है वो जो है दिल्ली के अंदर स्टैब्लिश किया गया, ठीक है। और second of July, second of July को दिल्ली के चीफ मिनिस्टर जो केजरीवाल, अरविंद केजरीवाल जी हैं, उन्होंने इसका इनॉग्रेशन किया। और जो ये सब, जो, जो पहला ये बना है, कहाँ बना है, ये बना, ये ध्यान रखने वाली चीज़ है, ये बना है आपका, institute of the liver and the biliary science for the easy access of the plasma to treat COVID nineteen patient. ठीक है, तो ये institute of, of liver and the biliary science है, यहाँ पे जो PLASMA BAÑK जो बनाया गया है, ठीक है, और ताकि जो यहाँ पे है आप अपना प्ल-, जो भी कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट है जो रिकवर, रिकवर कर जाते हैं वो अपना PLSMA जो यहाँ पे डोनेट कर सकते हैं, ठीक है, ताकि जो है फर्दर जो दूसरे पेशेंट हैं उनको इससे ट्रीट किया जा सके, ठीक है। हालांकि इसमें जो कुछ कंडीशंस हैं कि, अ, जो पेशेंट रिकवर हुए हैं उन्हें एक पर्टिकुलर जो क्राइटेरिया उसे फुलफिल करना है, अगर वो उसको फुलफिल कर पाते हैं तो उसके बाद ही जो है अपने PLSMA को डोनेट कर सकते हैं। तो जैसे इसमें कुछ चीज़ें आती हैं, जैसे सबसे पहले कि जो भी डोनर है उसकी जो एज है वो एटीन टू सिक्सटी ईयर होनी चाहिए, और साथ ही साथ जो उसका वेट है वो पचास किलो से कम नहीं होना चाहिए। अगर कोई लेडीज़ है, कोई प्रेग-, अ, लेडीज़ है अगर वो प्रेग्नेंट है, ठीक है, तो उस केस में भी जो है वो, अ, डोनर का जो काम है वो नहीं कर सकती है। इससे पहले डो-, डोनेशन से पहले जो है जो भी डोनर है उसके जो काफ़ी जो टेस्ट किए जाते हैं, चाहे वो आपका जो सी बी सी काउंट किया जाए या जो हेपेटाइटिस बी का वायरस है उसका टेस्ट हो या फिर एच आई वी, मलेरिया, इन सभी, ये सभी जो टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं ताकि कोई भी किसी भी तरह का जो इन्फेक्शन है उसके जो चांस ना बन सके, ठीक है। और ख़ासकर जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि आपको यहाँ पे जो एंटीबॉडीज़ आई जी जी है इसको यहाँ पे रिकवर किया जाता है, ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी, अ, इन्फेक्शन के काफ़ी लंबे समय तक जो है सीरम में जो है प्रेजेंट रहती है। कहा जा रहा है कि जो आफ्टर टू टू थ्री मंथ तक जो है, अ, जो है इसको जो हम, अ, पेशेंट के एक सीरम में देख सकते हैं, ठीक है, उसके बाद जो डिसअपियर हो जाए, हो जाती हैं, ठीक है। तो और इसका कुछ नुकसान भी नहीं है कि अगर जो डोनर है अपना ब्लड, अ, PLSMA देता है, ठीक है, तो जो PLSMA जो प्रोटीन्स के जो लॉस हुआ है वो चौबीस से बहत्तर घंटे के अंदर उसकी रिकवरी हो जाती है। तो ऐसा भी नहीं है कि अगर कोई डोनेट करता है तो उसको कोई प्रॉब्लम होगी, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो जो भी, अ, जो डोनेट किया आपने तो twenty four to seventy, seventy two hour के बीच में जो प्रॉपर जो प्रोटीन्स हैं उसकी जो रिकवरी हो जाती है, ठीक है। चलिए, thank you, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।